हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग Square root निकालने की ट्रिक देखेंगे दोस्तों। जैसे रूट अंडर छब्बीस का जो है Square root निकालना है, पचास का Square root निकालना है, तो इसको हम कैसे निकालेंगे दोस्तों। इसका जरूरत आपको कहाँ पड़ेगा, मान लीजिए कि आप कोई हिसाब बना रहे हैं, ठीक है, और उसमें जो ऑप्शन दिया हुआ है वो आपको रूट में नहीं दिया हुआ है, ठीक है, रूट से निकाल कर तोड़कर जो है ऑप्शन दिया हुआ है, तो अब तो आपको जो है इसको तो, तोड़ना पड़ेगा, ठीक है। तो इसके लिए आपको जो है यहाँ पे इस ट्रिक को याद रखना है दोस्तों। ट्रिक क्या है, जैसे रूट अंडर छब्बीस का Square root निकालना है तो आपको छब्बीस के आसपास का जो है पूर्ण वर्ग संख्या देखना है आपको। पूर्ण वर्ग संख्या क्या है, ये आपका रूट अंडर पच्चीस है, ये आपका उनचास है, चौंसठ है, ये आपका पूर्ण वर्ग संख्या है जिसका आसानी से Square root निकल जाता है। जैसे पच्चीस का आपका पाँच होता है, उनचास का सात होता है, चौंसठ का आठ होता है, ठीक है। इस तरीके के संख्या को आपको देखना है। जैसे छब्बीस के आसपास में आपका पच्चीस है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे छब्बीस को हम कुछ इस प्रकार से लिखेंगे, पच्चीस प्लस वन, ठीक है, पच्चीस प्लस वन करेंगे तो रूट अंडर छब्बीस आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको लिख लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, पच्चीस जो है किसका square है, पाँच का square है, पाँच को यहाँ पे आपको लिखना है, प्लस वन है तो प्लस वन लिखेंगे, ठीक है। पाँच को आपको बटा में एक बार लिखना है, इसमें आपको दो से मल्टीप्लाई करना है, इतना आपको करना है, ठीक है। इसके बाद आपका आंसर आ जाएगा। देखिए इसका बटा का जोड़ करेंगे, ठीक है, इसके नीचे वन छुपा हुआ है, एलसीएम दस हो जाएगा, ठीक है, ये आपका दस हो जाएगा, दस का गुणा पाँच में करेंगे पचास हो जाएगा, प्लस में वन है, ठीक है, यानी इक्यावन बटा दस जो है हमारा आंसर निकला, ठीक है। इसको आप हल कीजिएगा तो ये आपका पाँच दशमलव एक आएगा, ठीक है, यानी रूट अंडर छब्बीस को आप Square root निकालिएगा तो पाँच दशमलव एक आएगा दोस्तों। इस तरीके से आप Square root निकाल सकते हैं दोस्तों। इसी प्रकार से आपको जो है रूट अंडर पचास का जो है Square root निकाल करके कमेंट करना है दोस्तों। सेम जो है जिस तरीके से रूट अंडर छब्बीस का square निकला है उसी प्रकार से आपको इसको भी निकालना है, ठीक है। तो दोस्तों आगे एक और सवाल लिया है हमने, उसको देख लेते हैं। अगला सवाल जो है इससे हटके है, ठीक है, उसको हम देख लेते हैं। ये आपका है दूसरा सवाल हमारा ये रहा रूट अंडर चौदह, ठीक है। चौदह को हम निकालते हैं। देखिए चौदह के आसपास का आपको जो है पूर्ण वर्ग देखना है, ठीक है। तो चौदह के आसपास आपका पूर्ण वर्ग कौन सा होगा, सोलह है, ठीक है, जिसका Square root आप निकालेगा तो चार आएगा, ठीक है। तो सोलह को हमको लेना है, चौदह को हम क्या लिखेंगे, सोलह माइनस दो लिखेंगे, ठीक है। पहले वाले क्वेश्चन में हमने जो है प्लस किया था, ठीक है, यहाँ पे माइनस करना है आपको, क्योंकि चौदह में जो है चौदह लाना है तो सोलह में से दो को घटाना होगा, ठीक है। इसलिए जो है मैंने आपको बोला है कि पिछले वाला जो आपको आपने जो है क्वेश्चन देखा है उससे हटकर ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये आपको जो है सोलह माइनस दो करना है, ठीक है। सोलह किसका square होता है, चार का square होता है, चार लिखना है, माइनस दो है तो माइनस दो लिखेंगे, ठीक है। एक बार आपको चार को बटा में लेना है, इसमें आपको दो से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, मल्टीप्लाई करना है आपको। देखिए आपको अब बटा का घटाव करना है, चार माइनस दो बटे आठ हो जाएगा, ठीक है। इसके नीचे वन छुपा हुआ है, एलसीएम निकालेंगे हम, ठीक है, एलसीएम आपका आठ हो जाएगा, आठ चौका बत्तीस माइनस दो, ठीक है, यानी तीस बटा जो है आठ आपका जो है आंसर निकला, ठीक है। इसको जब आप डिवाइड कीजिएगा तो ये आपका आ जाएगा थ्री पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है।
इस तरीके से आपको किसी भी संख्या का Square root दोस्तों निकाल लेना है, ठीक है। दोस्तों वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और एक अच्छा सा कमेंट कीजिएगा। कमेंट करने से क्या होता है कि हम लोग को जो है मोटिवेशन मिलता है और अच्छा सा वीडियो बनाने के लिए दोस्तों। तो एक अच्छा सा कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको इसी तरह का वीडियो जो है आपको चैनल पे मिलता रहेगा दोस्तों। चलिए अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।